दोस्तों आपके फ़ोन में बैक साइड में अगर फिंगरप्रिंट है या फिर साइड में है, पर दोस्तों आप चाहते हो कि आप अपने Mobile को डिस्प्ले के Fingerprintlock से अनलॉक करो, तो दोस्तों ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। पर दोस्तों मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप अपने Mobile में भी आप in display fingerprint lock लगा सकते हो, जैसा कि नया नया फ़ोन में आता है in display fingerprint lock आप लोग को देखने को मिलता है न्यू फ़ोन्स में। पर दोस्तों पुराने फ़ोन्स जिनके पास है उनके Mobile में साइड में Fingerprintlock मिलता था या फिर बैक साइड में Fingerprintlock मिलता था। पर दोस्तों आज मैं आप लोग को इस video में बताने वाला हूं कि आप बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए हुए बस आपको अपने Mobile के अंदर ही कुछ सेटिंग्स करनी है जिससे आप कर लेते हो अच्छे से। तो दोस्तों डेफिनेटली आपके Mobile में in display fingerprint lock मैं लगवाने वाला हूं। अभी मैं इस video में बताने वाला हूं कि आप अपने Mobile में ही आप कुछ सेटिंग्स करोगे जिसके बाद आपके Mobile के डिस्प्ले पर लॉक आ जाएगा, जिससे कि आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी बैक साइड के Fingerprintlock का, और आप दोस्तों अपने Mobile को अनलॉक कर सकते हो। बस डिस्प्ले पर फिंगरप्रिंट ऐसे लगाओ और आपका Mobile जो है वो अनलॉक हो जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या कर लेनी होगी, बस आपको हमारे इस video को बिना स्किप किए हुए शुरू से लेकर अंत तक अच्छी तरह से देख लेना होगा, क्योंकि दोस्तों ये जो सेटिंग्स है थोड़ी यूनिक होने वाली है। जो जो मैं आपको सेटिंग्स बताऊंगा इस video में आपको वैसे वैसे सेम टू सेम करते जाना होगा। दोस्तों हम चलते हैं अपने video की तरफ। उससे पहले मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स बता देता हूँ, जिससे कि आप अपने Mobile में नहीं करते हो तो ये ट्रिक आपके Mobile में नहीं काम करने वाली है। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो हमारे जल्दी से करके हमारे चैनल को Subscribe कर लो। उसके बगल में बेल आइकन आएगा तो बेल आइकन जाके ऑल सेट कर दो। दोस्तों उसके बाद video के नीचे में आपको लाइक का ऑप्शन दिखेगा तो आप हमारे इस video को लाइक कर दो। उसके बगल में शेयर का भी ऑप्शन दिखेगा तो आप अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम। फिर दोस्तों आपको नीचे में कमेंट सेक्शन का भी ऑप्शन दिखेगा तो आप वहाँ पे जाकर के कमेंट कर दो कुछ भी, जैसा कि नाइस, ऑसम, या फिर आप अपना नाम लिख दो ताकि मैं जान सकूँ कि आप लोग हमारे इस video को देखे हो। दोस्तों अब आपको क्या कर लेनी होगी, दोस्तों आपको मैं अब बताने वाला हूं कि आपको कोई भी एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करना है अपने Mobile में। जो मैं आपको सेटिंग बताने वाला हूं वो आपके Mobile की खुद की सेटिंग है। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि ये जो सेटिंग्स है ये आपके एम आई के फ़ोन में काम करने वाली है। दोस्तों अगर आपके पास वीवो, ओप्पो कोई भी Mobile है तो दोस्तों आप हमें कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं उसके लिए भी video लेके आऊँगा। दोस्तों अभी मैं आपको बता रहा हूँ एम आई का फ़ोन के लिए। दोस्तों रेडमी और एम आई दोनों सेम ब्रांड है, सेम you आई सब में होता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपकी अगर एम आई या फिर रेडमी फ़ोन है तो उसके अंदर आपको यहाँ पे थीम का ऑप्शन दिखेगा। तो दोस्तों आपको थीम के अंदर जाना होगा। आप लोग ढूंढ लो आपके Mobile में कहीं पर भी थीम मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे थीम के अंदर आप आते हो तो आप लोगों को कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये पुराना मॉडल है और ये मैंने थीम को अपडेट भी यहाँ पे नहीं किया है। तो दोस्तों आप लोग क्लियर यहाँ पे देख सकते हो थीम यहाँ पर ओपन हो चुका है। और दोस्तों नीचे में आप लोग ऑप्शन भी देखोगे वॉलपेपर, रिंगटोन, फॉन्ट और प्रोफाइल का ये सब जो ऑप्शन है, आपको सिंपली थीम के ऑप्शन पे जाना होगा। अगर आपके पास थोड़ा न्यू ब्रांड है, जैसे कि साइड में फिंगरप्रिंट आता था, अगर आपके पास ऐसा फोन है तो ये सब जो ऑप्शन आपको नीचे में दिख रहा है वो आपको यहाँ पे ऊपर में दिखेगा। तो दोस्तों आप लोगों को सिंपली थीम के अंदर आ जाना होगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे नीचे में थीम है, आपको सिंपली थीम के अंदर आना है और यहाँ पे आपको ऊपर में सर्च कर लेना होगा। आपको सर्च करने का ऑप्शन आपको ऊपर में ही मिलेगा। तो आप लोग को क्या कर लेना होगा, आपको एक नाम सर्च कर लेना होगा, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, रियल एक्स। आप लोग क्लियर देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे रियल एक्स नाम है। इस थीम को आपको सर्च कर लेना होगा अपने फोन में। तो दोस्तों आपको क्या कर लेना होगा, आपको रियल एक्स सर्च कर लेना होगा। आप लोग अच्छे से स्पेलिंग देख लो, उसके बाद मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ। दोस्तों अब मैं यहाँ पे सर्च किया तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे रियल एक्स लेगेसी आपको आपके सामने आ गया एक थीम। अब आपको इसे ओपन करना होगा। दोस्तों आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे प्रीमियम का ऑप्शन आ गया है, मतलब कि दोस्तों आपको पैसा देने होंगे इससे। और दोस्तों आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे आपको थीम देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि दोस्तों ज़्यादातर यहाँ पर फ्री में ही आपको मिलने वाले हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हो इस थीम के ऊपर यहाँ पे किंग का क्राउन बना हुआ है, मतलब कि इसमें पैसे मांगेंगे। पर दोस्तों जिसमें नहीं है ये ऑप्शन उसके अंदर आपको कोई भी पैसा नहीं लगेगा। इसलिए मैं आपको एग्जांपल में एक थीम यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जितने भी थीम है सारे Fingerprintlock वाले हैं। पर दोस्तों यहाँ पे मैं यहाँ पर एग्जांपल में से कि ये थीम है, मैं सिंपली इस थीम को यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। और डाउनलोड करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि डाउनलोड करने के बाद कौन सी सेटिंग्स आपको अपने Mobile में कर लेनी होगी। जैसा कि आप लोग देख सकते हो डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको जो सेटिंग्स करने हैं यहाँ पर आ गया है। दोस्तों अगर आपके Mobile में नीचे में यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन दिख रहा है तो आप लोग यहाँ पे देखोगे अप्लाई के बगल में कस्टमाइजेशन का ऑप्शन दिखेगा। तो दोस्तों कस्टमाइजेशन के अंदर आप आ जाओगे तो यहाँ पे जो यहाँ पे ऊपर में ये जो सेटिंग दिख रहा है ना, होम स्क्रीन, सिस्टम, आइकन, दोस्तों कस्टमाइजेशन में आपको यही सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे उसमें भी। तो दोस्तों आपको क्या कर लेना होगा, जैसे कि आइकन का, सिस्टम और होम स्क्रीन का आपको जो टिक है उसको हटा देना होगा। सिर्फ आपको लॉक स्क्रीन पर टिक रखना है, क्योंकि दोस्तों ये जो थीम आपको सिर्फ लॉक स्क्रीन पर ही चाहिए दोस्तों, इसलिए आपको सिर्फ लॉक स्क्रीन पर टिक रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको अप्लाई कर देना होगा। जैसे आप अप्लाई करोगे तो यहाँ पे अप्लाई हो चुका है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो थीम यहाँ पर अप्लाइड आ चुका है। दोस्तों अब हम सिंपली इसको मिनिमाइज कर देते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो थीम अप्लाई हुआ, इसलिए कुछ यहाँ पर लोडिंग ले रहा है। उसके बाद हमारा Mobile ठीक हो गया। यहाँ पर हमारे Mobile में जो थीम था वो अप्लाई हो चुका है। अब हम सिंपली अपने Mobile को यहाँ पर लॉक करते हैं और जैसे ही हम अपने Mobile को अनलॉक करते हैं तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर फिंगरप्रिंट मांग रहा है। हम जैसे फिंगरप्रिंट पे उंगली रखें यहाँ पर हमारा Mobile अनलॉक हो चुका है। फिर एक बार हम लोग ट्राई करते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम फिर अपने Mobile को यहाँ पे अनलॉक करते हैं और यहाँ पे हमने यहाँ पर फिंगरप्रिंट लगाया और यहाँ पर हमारा Mobile अनलॉक हो चुका है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कि आपके Mobile में यहाँ पर जो in display fingerprint जो सिस्टम था वो यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है।
पर दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर आपने नहीं किया तो ये ट्रिक आपके Mobile में नहीं काम करेगी। तो दोस्तों जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जाके ऑल सेट कर दो, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो, कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ कि आपको हमारा ये video कैसा लगा।